नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है harshit gupta और आप सभी का हमारे YouTube channel Static GK and GS में स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है जनरल English और आज हम जनरल English के टॉप सेवन Questions करने वाले हैं इस वीडियो में। दोस्तों सातों क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर पेपर से उठाए हैं और सातों डिफरेंट प्रकार के होंगे जिसको आपको करने में बहुत मजा आएगा। दोस्तों क्वेश्चन के साथ वीडियो में चलते चलते आपको इसको एक टेस्ट की तरह लेना है और आपको मेरे से पहले सभी क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करनी है। अंत में जितने भी क्वेश्चन का आप सही जवाब देंगे उसे आप कमेंट बॉक्स में स्वच्छता से बताएंगे। तो चलिए दोस्तों इस बढ़िया सी वीडियो को शुरू करते हैं।
अब देखिए पहला सेंटेंस हमारा कुछ इस तरह का रहा है कि यहाँ पे चार जम्बल्ड सेंटेंसेस दिए हुए हैं और उन्हें करेक्ट ऑर्डर में लगा के सही ऑप्शन इसमें से कौन सा होगा वो बताना है। तो देखिए पहला सेंटेंस हमारा कुछ इस तरह है, Canada accounts for nearly one third of the world's production of newsprint. Canada, Canada जो देश है वो पूरे विश्व के न्यूज प्रिंट के प्रोडक्शन का एक तिहाई हिस्सा अपने पास रखता है। Forest products therefore have been important export items of Canada for more than a century. जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का निर्यात है, एक्सपोर्ट है, वह शताब्दियों से कनाडा का एक इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट है। A large part of Canada is covered with coniferous tree. Canada की जमीन का हिस्से का एक लार्ज पार्ट जो है कॉनिफेरस पर नाम का एक पेड़ होता है, कॉनिफेरस प्रकार के पेड़ होते हैं, उनसे ढका हुआ है। पल्प एंड पेपर, पल्प यानी लुगदी, इनसे पेपर बनाया जाता है, क्या लुगदी कहते हैं उन्हें हम, ठीक है। Pulp and paper, pulp and paper are the two most important forest products. जो पल्प एंड पेपर हैं वह टू मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं फॉरेस्ट वाले। अब देखिए इन प्रकार के सेंटेंस में हम करते क्या हैं, पहले हम पढ़ते हैं सेंटेंस को, उसके बाद उसके अर्थ को समझते हैं जिससे हमने कर लिया है। अब देखिए इसके बाद हम क्या करते हैं कि हम ये देखते हैं कि कौन सा सेंटेंस एक दूसरे पर निर्भर है, यानी क्या बात पहली कही गई होगी उसके बाद क्या बात कही होगी होगी। अगर आप अर्थ समझ लेंगे तो इसे आप कर लेंगे। देखिए पहले बात यह कही गई है कि large part of Canada is covered with coniferous tree, पहले कनाडा के बाद इतना बताया गया होगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या बताया गया होगा, pulp and paper are the two most important forest products, क्या ये बताया गया होगा? नहीं, हो भी सकता है, लेकिन पहले हम और देखते हैं। Forest products therefore have been important export item of Canada for more than year. पहले देखिए, पहले कॉनिफेरस ट्री के बाद बात आया, उसके बाद फॉरेस्ट प्रोडक्ट, क्योंकि फॉरेस्ट में ही तो ये सब प्रोडक्ट्स आते हैं, फॉरेस्ट से ही तो प्रोडक्ट्स बनते हैं, तो फॉरेस्ट के बाद फॉरेस्ट प्रोडक्ट, यानी ये जो जिसका मैंने अर्थ बताया है, जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट है कनाडा के इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट का पार्ट है, ठीक है। अब उसके बाद क्या बात की गई है, फॉरेस्ट प्रोडक्ट के अंदर क्या आता है, पेपर एंड पल्प, जो लुगदी है वो फॉरेस्ट से ही तो पाया जाता है। और फॉरेस्ट प्रोडक्ट के अंदर क्या आएगा, पेपर एंड पल्प, यही हुए फॉरेस्ट प्रोडक्ट, यानी pulp and paper are two most important forest product, यानी उसके बाद ये, ठीक है। अब देखिए अब बचा क्या, ये लास्ट वाला, लास्ट वाला हमारा ये हो जाएगा, यानी करेक्ट सीक्वेंस हमारा क्या होना चाहिए, सी बी डी और ए। तो सी बी डी ए कहाँ मिल रहा है? ये मिल रहा है हमारा ऑप्शन नंबर सी में। तो क्या हो जाएगा हमारा option number C correct answer हो जाएगा, सी बी डी ए। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें ये कह रहा है कि इसमें जो अंडरलाइंड सेंटेंस है such busy to go through, जिसे मैंने अंडरलाइन किया है such so busy to go through, इस अंडरलाइंड की जगह पे क्या मोस्ट अप्रोप्रिएट सब्स्टिट्यूट यानी इसकी जगह पे हम यूज कर सकते हैं इन चारों ऑप्शंस में से, इसे हमें बताना है। तो हमारा पहले हम सेंटेंस पढ़ेंगे। The head has been so busy to go through this files and resolve the matter, यानी कोई मैटर है, मामला है, जो हेड है उसके वो इतने बिजी थे कि वो उन फाइल्स को पे ध्यान दे पाएँ और उस मैटर को सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, तब इसकी जगह पे so busy to go through, इसका मतलब गो टू गो थ्रू मतलब इतने बिजी थे, व्यस्त थे कि वह उसके पर ध्यान ही नहीं दे पाए। तब इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है? Such busy to go through, such लगेगा ही नहीं, ये नहीं होगा। ठीक है, too busy to go through, क्या ये हो सकता है? जी हाँ, ये हो सकता है। टू बिजी यानी सो का अर्थ क्या हो जाएगा? टू बिजी, सो और टू दोनों एक ही अर्थ दे रहे हैं, सो और जो टू है ये एक ही अर्थ दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा। नो इंप्रूवमेंट होगा ही नहीं क्योंकि हमें आंसर मिल जाएगा। और too so busy to go through क्यों नहीं होगा? क्योंकि टू और सो जब एक ही अर्थ दे रहे हैं तो दोनों में से किसी एक का ही उपयोग होगा, तो इस वजह से ये डी वाला भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, too busy to go through. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इसमें से कोई एक्टिव, देखिए जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस में दिया हुआ है, एक्टिव पैसिव आपने पढ़ा है, पैसिव वॉइस में दिया होगा, दिया हुआ है। इसका अप्रोप्रिएट यानी करेक्ट एक्टिव वॉइस क्या होगा वो बताना है। एक्टिव से पैसिव में हम बदलते थे, लेकिन यहाँ पे पैसिव से एक्टिव में बदलने के लिए दिया है, और इस प्रकार के क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसे आप ध्यान देंगे। The wall of this park is been painted by children, यानी यह जो वॉल है इस पार्क का वो बच्चों द्वारा पेंट किया गया है। अब देखिए इज बीइंग लग गया और पेंटेड लग गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज हुआ है, यानी ये पता चल गया कि हमें पैसिव वॉइस में है। और इज बीइंग, इज बीइंग कब लगता है? जब हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को टेंस को पैसिव वॉइस में बदलते हैं। जब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को टेंस को पैसिव वॉइस में बदलते हैं तब देखिए यहाँ पे इज के जगह कॉन्टिन्यूअस फॉर्म का यूज हुआ होगा जब, तो वहाँ पे इज बीइंग का प्रयोग होता है। यानी हमें टेंस पकड़ लिया, सबसे पहले हम एक्टिव पैसिव में टेंस ही पकड़ते हैं। तो अब इसका क्या हो गया, ये हमारा जो सेंटेंस है वह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाएगा। तो अब देखिए option, children are painting the wall of this park, कह रहा है कि चिल्ड्रेन आर पेंटिंग, जी हाँ देखिए चिल्ड्रेन दिया है, प्लूरल फॉर्म है और इसके साथ आर लगा हुआ है, तो आर पेंटिंग सही हो जाएगा, क्योंकि अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस भी है, पेंटिंग लगा हुआ है, वर्ब I N G form लगा हुआ है और आर लगा, इज एम आर में से कोई एक लगता है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगले तीन ऑप्शन जो हैं वो क्यों नहीं होंगे। अब देखिए द वॉल इज पेंटिंग, Children of this park, ये तो पूरी तरह से गलत होगा क्योंकि निरर्थक अर्थ दे रहा है। ये कह रहा है कि जो वाल है वो बच्चों को पार्क में पेंट कर रहा है, तो वाल थोड़ी ना पेंट करेगा, बच्चे वाल को पेंट कर रहे थे। ओके, अब थर्ड जो ऑप्शन था the children have been painting, नहीं लगेगा क्योंकि ये परफेक्ट फॉर्म दे रहा है, प्रेजेंट परफेक्ट नहीं लगेगा, हमने पढ़ा है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस लगेगा यहाँ पे। Children painted the wall of this park, painted नहीं लगेगा, कंटिन्यूअस लगेगा, यहाँ पे पास्ट फॉर्म का यूज हो रहा है, तो इस वजह से हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा select the synonym of the given word, यानी ये जो वर्ड दिया है इंटाइस, इसका करेक्ट सिनोनिम बताना है इन चारों ऑप्शंस में से। ओके, क्वेश्चन समझ में आ गया। अब हम चलते हैं ऑप्शन पे। इंटाइस, इंटाइस का करेक्ट सिनोनिम क्या होगा? क्या वो इंस्यू होगा, क्या वो इंटेल होगा, क्या वो इनरेग होगा, क्या वो इंट्रैप होगा? तो देखिए सबसे पहले इसे जानने के लिए हमें यह जानना जरूरी है कि इंटाइस का मीनिंग क्या होता है। तो इंटाइस का मीनिंग होता है लुभाना, क्या लुभाना या फिर फुसलाना भी आप कह सकते हैं, लुभाना। तब देखिए लुभाना इनमें से किसका अर्थ होगा? सिनोनिम यानी पर्यायवाची होता है, हम जानते हैं, ठीक है। तब लुभाना इनमें से किसका अर्थ होगा? तो ये करेक्ट आंसर होगा इंट्रैप का। इंट्रैप का अर्थ भी लुभाना होता है और इंटाइस का अर्थ भी लुभाना होता है। ओके, अब देखिए जो हमारे तीन बचे ऑप्शंस उनके भी अर्थ जानना जरूरी है, आवश्यक है। इंस्यू का मतलब क्या होता है? इंस्यू का मतलब होता है पीछा करना। इंटेल का अर्थ होता है आवश्यक बना देना किसी चीज को, और इनरेग का अर्थ होता है किसी को क्रोधित कर देना, गुस्सा करा देना। ओके, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये रहा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें कहा ये रहा है कि एंटोनिम बताना है, यानी इसका विलोम बताना है फाइनाइट का। फाइनाइट का विलोम क्या होगा? फिनिश्ड होगा, लिमिटेड होगा, बाउंड होगा, क्या इंडलेस होगा? जैसे फाइनाइट का करेक्ट एंटोनिम यानी विलोम हो जाएगा वो होगा इंडलेस। अब देखिए क्यों, फाइनाइट का अर्थ होता है सीमित, कोई चीज बाध्य हो, सीमित हो, और इंडलेस का अर्थ होता है अंतहीन, असीमित, किसी का कोई अंत ही ना हो। ठीक है, तब ये इसका करेक्ट विलोम हो जाएगा। अब देखिए जो हमारे बचे ऑप्शंस हैं उनमें अर्थ क्या होता है। देखिए फिनिश्ड का अर्थ होता है किसी चीज का समाप्त हो जाना, पूर्ण हो जाना, ये सब जानते हैं, तो ये तो होगा नहीं। लिमिटेड उसका सिनोनिम हो जाएगा, क्यों? क्योंकि लिमिटेड का अर्थ भी होता है सीमित, और बाउंड भी उसका जो है उसका सिनोनिम हो जाएगा, क्योंकि बाउंड का भी अर्थ होता है सीमित। इस वजह से करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंडलेस। दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा select the wrongly spelled word, यानी इन चारों ऑप्शंस में कौन सा ऑप्शन करेक्ट स्पेलिंग नहीं है किस वर्ड का। तो क्या वो मीगर का नहीं है, क्या वो मेडू का नहीं है, क्या वो मैटर का नहीं है, क्या वो मीजर का नहीं है। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए मीगर। ये मीगर का जो है करेक्ट स्पेलिंग नहीं है। मीडो का सही है, मैटर का सही है, मेजर का सही है, लेकिन मीडो मीगर का ये जो करेक्ट स्पेलिंग नहीं है। मीगर का करेक्ट स्पेलिंग होता है M E A G R E, M यहाँ पे ए मिसिंग है, इस वजह से मीगर का स्पेलिंग करेक्ट नहीं है। अब देखिए मीगर का अर्थ भी जानना जरूरी है, अब शब्द आया है तो अर्थ जानेंगे। मीगर का अर्थ होता है बहुत कम, अत्यल्प, बहुत कम, और मीडो का अर्थ होता है, देखिए मीडो का अर्थ होता है चारागाह, घास का मैदान जो होता है उसे मीडो कहते हैं। मैटर का दो अर्थ होता है, तथ्य या कोई मामला। मेजर का अर्थ होता है मापना या फिर कोई कार्रवाई करना, ठीक है। तो मीगर का जो स्पेलिंग था यहाँ पे वो गलत था। फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पे। वीडियो का सेवंथ नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है। इसमें एक सेंटेंस दिया हुआ है, इस सेंटेंस से एक पार्ट में ग्रामेटिकल एरर है, वही हमें बताना है। सेंटेंस है the street artist Satish Munjal has been painting this wall since the past one week. जो सतीश मुंजल है हमारे गली के एक आर्टिस्ट हैं, वह इस पेंट इस वॉल को ये पिछले एक हफ्ते से पेंट कर रहे हैं, रंग रहे हैं। तब ये देखिए ऑप्शन इसमें बता रहा है कि इसमें कोई एक जो पार्ट है वो गलत है। क्या है, क्या वो ही हैज बीन पेंटिंग, यहाँ पे जो यूज हुआ है street artist this wall since the past one week. तो देखिए इसमें करेक्ट जो इसका आंसर हो जाएगा ये होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि the since the past one week वाला जो पार्ट है उसमें एक एरर है। एरर यह है कि अब हम ध्यान से देखेंगे since the past one week, since का प्रयोग हुआ है जिसे यह बता रहा है कि पिछले एक हफ्ते से जो वॉल है पेंट हो रहा था, तो यहाँ पे पास्ट का यानी पास्ट भी वही अर्थ दे रहा है, कोई यूज नहीं है। तो इस वजह से ये आंसर जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सिंस जब लग गया तो यहाँ पे पास्ट नहीं लगना चाहिए। ओके, हमारे पास टर्म आया है सिंस एंड फॉर। तो सिंस एंड फॉर के यूज में मैक्सिमम बच्चे डाउट में रहते हैं। तो मैं कुछ बता देता हूँ सिंस और फॉर्म के बारे में, जिससे आप कभी डाउट में नहीं जाएंगे। सिंस जो है स्पेसिफिक या फिर कोई निश्चित टाइम के लिए यूज होता है, जब टाइम फिक्स हो, बताया गया हो जनवरी से 2004 से, सुबह से, सुबह 9 एम से, ऐसे बताया गया हो तब हम सिंस का प्रयोग करते हैं। जबकि फॉर का जो टाइम हो, टाइम तो दिया लेकिन वो फिक्स नहीं हो, जैसे 3 महीने से, 10 साल से, इतने टाइम से, ऐसे कुछ क्लियर नहीं ना है, 3 महीने से कब के 3 महीने, जनवरी फरवरी मार्च कब से, ऐसा कुछ क्लियर नहीं हो जब, तब हम फॉर का यूज करते हैं। एक डिफरेंस और है कि सिंस जो है केवल परफेक्ट टेंसेस में यूज होता है, जबकि फॉर जो है हर प्रकार के टेंस, ऑल टेंसेस में यूज होता है। अब देखिए हम एक एग्जांपल दे रहा हूँ सिंस का, इससे आपको और क्लियर हो जाएगा। He has been here since 9 A M. देखिए अब he has been here since 9 A M यानी सुबह के 9 बजे से ये यहाँ पर है, ये क्लियर कर रहा है कि सुबह के ही 9 बजे से है। अब फॉर में देखिए he has lived in Bangkok for a long time, वो बैंकॉक में लंबे समय तक रहा था। अब देखिए लंबे समय तक कब तक, 10 साल 20 साल 25 साल, क्लियर नहीं ना है, इस वजह से यहाँ पे फॉर का यूज हुआ है। तो आपको, मुझे उम्मीद है आपको सिंस और फॉर के में जो डिफरेंस है वो समझ में आ गई होगी। और अगर आप यह वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक के साथ चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। बाकी अगर आप इस वीडियो को किसी भी अपने जरूरी फ्रेंड या रिलेटिव के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप जरूर शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।